नमस्कार, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त एडवर्ड। आप सभी का स्वागत है hindidevtuts पर और हम पढ़ रहे हैं Photoshop फॉर web designer, वो भी बिल्कुल अपनी लैंग्वेज हिंदी में। प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको ग्रिड सिस्टम के बारे में बताया था, काफ़ी सारे ग्रिड सिस्टम का मैंने एग्जाम्पल दिया और आप चाहे तो उस ग्रिड सिस्टम का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। लेकिन मैंने आपसे कहा था कि मैं आपको कस्टम ग्रिड सिस्टम अपना खुद का बनाने भी आपको सिखाऊंगा। आज हम वही करेंगे। आप सोच रहे होंगे कि जब ग्रिड सिस्टम इतना सारा मार्केट में अवेलेबल है, ऑनलाइन तो इतना सारा पीएसडी मिल जा रहा है, तो हम अपना वाला ग्रिड सिस्टम क्यों बनाएंगे? तो उसका बेस्ट आंसर ये है कि मार्केट से आप जब कपड़ा खरीदते हैं तो वो सारा आप में फिट बैठेगा, ये कोई गारंटी नहीं होता। आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से, आपके बॉडी टाइप के अलग अलग हिसाब से उसे आपको फिटिंग कराना ही पड़ता है, ठीक है ना। और सबका चॉइस भी डिफरेंट रहता है, तो वैसे ही मेरा भी चॉइस डिफरेंट है और मुझे लगता है कि आप सभी का भी चॉइस डिफरेंट होगा, अपना खुद का बनाने आप चाहते होंगे। अगर आप अपना ग्रिड सिस्टम बनाने चाहते हैं तो आप सही वीडियो देख रहे हैं। और चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको ये ग्रिड सिस्टम डाउनलोड करके दिखाया था, तो आप सोच रहे होंगे कि हम जो अपना खुद का बनाएंगे तो इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो मैं बताता हूँ मैं क्यों अपना यूज करता हूँ। देखिए यहाँ पे अगर मैं मार्केट टूल सेलेक्ट करूँ, ठीक है, यहाँ पे हम मार्केट टूल सेलेक्ट करते हैं और उसके बाद में यहाँ पे अगर मैं ये जो कॉलन है, इस कॉलन को अगर मैं मेजरमेंट लूँ तो ये टोटल मुझे दिखा रहा है 1140, ठीक है। और अगर मैं बाहर से यहाँ मार्जिन लेफ्ट साइड में 15 और राइट साइड में 15 अगर मैं इसे लूँ तो ये मुझे दिखा रहा है 1170। लेकिन मुझे ये बिल्कुल पसंद नहीं है कि लेफ्ट साइड और राइट साइड का मार्जिन मिला के 1170 हो। मुझे बनाना तो है 1170 का ही ग्रिड सिस्टम, लेकिन मैं नहीं चाहता कि लेफ्ट साइड और राइट साइड में यहाँ पे मार्जिन हो। और एक हमारे भ्राताश्री हैं, उनका भी आप ग्रिड सिस्टम डाउनलोड करके इस्तेमाल कर सकते हैं, बेन स्टुअर्ट, ठीक है। वो तो मुझे नहीं जानते, लेकिन मैं उनका ये पीएचडी डाउनलोड करके कई बार यूज कर चुका हूँ, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा है और bootstrap 3 के लिए तो बिल्कुल परफेक्ट है। तो इनका पीएचडी आप डाउनलोड करने के लिए ये जो लिंक है आपको प्रोवाइड कर दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे, आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे नीचे इनका डाउनलोड ऑप्शन है, आप यहाँ पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। और उसे अगर आप ओपन करेंगे तो किस टाइप का दिखाई देगा मैं आपको दिखाता हूँ। बस ये आपको दिखाई देगा। मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ ताकि आपको क्लियर में दिखाई दे, ठीक है। यहाँ पे मैं प्लस करके यहाँ पे जूम कर दूंगा और थोड़ा सा जूम ये। और यहाँ पे आप चाहे तो बहुत सारे ऑप्शन उन्होंने प्रोवाइड किया है, इसे मैं व्यू को हटा दूँ तो ये भी 12 कॉलन ग्रिड सिस्टम है और bootstrap 3 का है। ये जो पहला वाला ग्रिड है इसमें लेफ्ट में और राइट में 15 पिक्सल का यहाँ पे मार्जिन लिया गया है। और अभी जो हमने यहाँ पे जो बेन भाई जी हैं, उनका जो हमने अभी डाउनलोड किया है, उनका आप देख रहे हैं कि इधर लेफ्ट और राइट में थर्टी पिक्सल है। ये थोड़ा सा डिफरेंट है। देखिए सबको ही बूटस्ट्रैप के लिए बना रहे हैं, लेकिन सबका सबका फ्लेवर अलग अलग है। तो यहाँ पे हम मार्केट टूल का इस्तेमाल करेंगे और इनका जो कॉलन है उसे मेजरमेंट करेंगे। तो ये आपको 1110 करके दिखा रहा है और मार्जिन और लेफ्ट और राइट मार्जिन के साथ में अगर हम इसे मेजरमेंट लेंगे तो ये 1170 दिखा रहा है। लेकिन मैं चाहता हूँ मेरा जो ग्रिड हो वो ओनली कॉलन जो है वो 1170 का हो। उसके लिए मैं अपना खुद का बनाऊंगा। तो चलिए, उसके लिए आपको चाहिए कैलकुलेटर। मैंने अपना कैलकुलेटर निकाल के रखा है, आप सभी अपना अपना कैलकुलेटर निकाल लें। अगर कैलकुलेटर नहीं है तो आप मोबाइल का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि मेरा कैलकुलेटर यहाँ आपको स्क्रीन में नहीं दिखाई देगा, इसलिए आपको खुद ही करना पड़ेगा। हम जाएंगे फाइल पे, उसके बाद में न्यू, और यहाँ पे मैं 1300 सेलेक्ट करूँगा। ये मेरा यहाँ पे सेव है, आपका नहीं है तो यहाँ पे 1300 पिक्सल और नीचे 2000 पिक्सल, और यहाँ पे मैं ओके पे क्लिक करूँगा। आपको एक ब्लैंक डॉक्यूमेंट दिखाई दिया होगा। इसे थोड़ा जूम करते हैं और थोड़ा जूम करते हैं और थोड़ा जूम करते हैं, बस इतने पे हम काम करेंगे, ठीक है। पूरा डॉक्यूमेंट हमें दिखाई दे रहा है और अब मैं इसमें अपना पूरा grid system बनाऊंगा। तो आपको पता है हमने डॉक्यूमेंट कितना लिया है, 1300, ठीक है, और हमें चाहिए कितना ग्रिड 12 कॉलन का, 1170। तो यहाँ पे मैं 1300, ये मैं कैलकुलेटर में कर रहा हूँ, आपको नहीं दिखाई देगा, 1300 माइनस 1170, और यहाँ पे मैं अगर इसे इक्वल कर दूँ तो ये 130 आ रहा है। तो दोनों साइड मुझे मार्जिन 130 रखना होगा, मतलब 130 को डिवाइडेड बाय 2 करना होगा ताकि दोनों साइड में वो डिवाइड हो पाए। और यहाँ पे मुझे 65 दिखा रहा है, तो इसका मतलब मैं यहाँ पे यहाँ पे जाऊँगा, आप देख सकते हैं विंडो, और उसके बाद में नीचे यहाँ पे जाके, ठीक है, सॉरी ये विंडोज में नहीं, आपको व्यू में दिखाएगा, न्यू गाइड करेंगे हम, और हमें वर्टिकल चाहिए। यहाँ पे मैं चाहता हूँ 65 पिक्सल में मुझे एक मार्जिन आ जाए, तो मैं यहाँ पे ओके करूँगा तो एक मार्जिन आ जाएगा। उसी तरह मैं राइट साइड में ऐसे पकड़ के इधर 65 कर सकता हूँ, ठीक है, ये 65 से कम ज़्यादा होगा, इस टाइप का करना है आपको। फिर दूसरा वाला एक ग्रिड लेके मैं यहाँ पे grid system बनाऊंगा, वन कॉलन, फिर टू कॉलन, फिर थ्री कॉलन। लेकिन जो मेजरमेंट है वो बहुत मुश्किल होगा कि सबका कॉलन जो है इक्वल होना चाहिए, और ऐसे बनाने में मुझे लग सकता है कम से कम दो दिन तीन दिन। तो ऐसा कोई आइडिया नहीं है कि हम लोग क्लिक करें और सारा grid system बन जाए, बिल्कुल है। तो चलिए उसका भी मैं आपको डेमो दिखाता हूँ, ठीक है। उसके लिए हम इसे मैं कंट्रोल ऑल्ट और जेड करूँगा ताकि मैं जो कर रहा था वो रिटर्न हो जाए, ठीक है। और उसके लिए एक छोटा सा प्लगइन आपको चाहिए। हम जाते हैं नेट पे आपको ओपन करना है गाइड गाइड डॉट मी, इसका भी लिंक आपको दे दिया गया है और यहाँ से आप डाउनलोड कर लें। अगर आपका Photoshop का जो एक्सटेंशन मैनेजर है वो अगर है तो आप यहाँ से लेटेस्ट वर्जन डाउनलोड कर सकते हैं, अगर नहीं है तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो उसका ओल्ड वर्जन होगा। यहाँ पे एग्जांपल पे मैं आपको ओल्ड वर्जन ही दिखा रहा हूँ क्योंकि सबके पास Photoshop सीसी होगा ऐसा कोई गारंटी वारंटी नहीं है। तो यहाँ पे जो वर्जन वन है गाइड गाइड का, उसे मैं इस्तेमाल करके आपको दिखाऊंगा। आप चाहे तो वर्जन टू या फिर वर्जन थ्री का इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, ये पुराने Photoshop पे चलता है इसलिए मैं वर्जन वन का आपको डेमो दिखा रहा हूँ। तो उसके लिए आपको जाना होगा विंडो और उसके बाद में एक्सटेंशन और यहाँ पे गाइड गाइड दिखाएगा। आप इसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे खुलेगा। मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर दिया है। इसको इंस्टॉल करना बहुत ही आसान है। प्लगइन फोल्डर के अंदर में आपको जाना है और उसके अंदर में आपको उसे पेस्ट कर देना है बस। ठीक है, इसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए गाइड गाइड बोल के खुलेगा। अब यहाँ पे आपको टॉप मार्जिन दिखा रहा है, वो हमें नहीं चाहिए। यहाँ पे आपको बॉटम मार्जिन दिखा रहा है, वो भी मुझे नहीं चाहिए। लेफ्ट साइड में यहाँ पे दिखा रहा है मार्जिन कितना चाहिए, आपको याद होगा या नहीं, मैंने सिक्सटी फाइव देखा था। और उसके बाद में राइट साइड में मुझे कितना चाहिए, वहाँ भी सिक्सटी फाइव चाहिए। ठीक है, उसके बाद में यहाँ पे आप देख रहे हैं माउस ओवर करेंगे तो नंबर ऑफ कॉलन कितने चाहिए, मुझे बारह चाहिए। ठीक है, और यहाँ पे आपको गटर विड्थ दिखा रहा है, तो आपको पता है या फिर नहीं है, bootstrap3 के लिए हम लोग थर्टी पिक्सल का गटर इस्तेमाल करते हैं। और ये जो रो है इसे मैं खुद बनाऊंगा नंबर ऑफ रो, क्योंकि वायर फ्रेमिंग के हिसाब से मैं बनाऊंगा। और ये लास्ट वाला जो ये रो का गटर दिखा रहा है ये भी मुझे नहीं चाहिए। अब देखिए मैंने सारा यहाँ पे फिट कर दिया है, आपके हिसाब से आप भी फिट कर दीजिए। और यहाँ पे मैं क्रिएट गाइड, आप देखिए मैजिक, यहाँ से जैसे मैं क्लिक करता हूँ और ये देखिए बिल्कुल हमारा grid system पूरा रेडी है। ठीक है, आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा हमारा टोटल grid system बन के रेडी है। तो ठीक है, मैं इसे बंद कर देता हूँ। अब यहाँ पे हम पहले गिनती कर लेते हैं कि हमारा ट्वेल्व कॉलोनी है या ज़्यादा कम हो गया। उसके लिए आप देखिए यहाँ पे one two three four five six seven eight nine ten eleven and twelve. और देखिए यहाँ पे मैंने राइट साइड में कोई मार्जिन नहीं लिया है और यहाँ लेफ्ट साइड में मैंने कोई मार्जिन नहीं लिया है। यहाँ से डायरेक्ट कॉलोन स्टार्ट है और यहाँ पे अगर मैं मार्केट टूल सेलेक्ट करूँ और इसका स्टार्टिंग से अगर कॉलोन जहाँ से स्टार्ट हो रहा है और जहाँ पे एंड हो रहा है वहाँ पे अगर मैं इसे नापूँ तो इलेवन सेवेंटी देखिए परफेक्ट दिखा रहा है जो मुझे चाहिए। ठीक है, लेकिन ये आपको अभी grid system जैसे नहीं दिख रहा होगा, तो क्यों ना हम भी इसे grid system जैसे बनाएं। तो उसके लिए हम यहाँ पे एक काम करेंगे, हम ये जो रेक्टेंगल टूल है उसे लेंगे, उसे सेलेक्ट करेंगे। ठीक है, और यहाँ पे ये जो पहला हमारा जो आपको दिखाई दे रहा है कॉलन, वहाँ पे इसे ड्रैग करेंगे और ये ऑटोमेटिक फिट हो जाएगा आपका। और हम इसे नीचे तरफ ड्रैग करेंगे, पूरा नीचे तरफ पूरा ड्रैग करेंगे जहाँ तक ये दिखाई दे रहा है, और इसे हम ओके कर देंगे। ठीक है, ये आपको ब्लैक ब्लैक कलर का दिखाई दे रहा है, ये कलर हम चेंज करेंगे। और आपको पता होगा ये जो ग्रिड इस टाइप का कुछ कलर का रहता है।
ठीक है ना। इस टाइप का कलर रहने देते हैं फ़िलहाल के लिए। और ये जो ओपेसिटी है इसे थोड़ा सा घटा देते हैं, चलिए हल्का थोड़ा फेडेड कर देते हैं। फील जो है उसे हल्का सा थोड़ा सा घटा देते हैं, ये रहा। आप देखिए ये कॉलम जैसे आपको दिखाई दे रहा होगा। अब तो काम, काम बहुत ही आसान हो गया। आपको मूव टूल सेलेक्ट करना है, यहाँ पे ऑल्ट आपको दबाना है, ठीक है, और चाहे तो आप शिफ्ट का भी प्रेस कर सकते हैं। और उसके बाद में आपको राइट साइड लेना है, ये ऑटोमेटिक स्नैप हो जाएगा। आपको छोड़ देना है, फिर से आपको वैसे ही करना है और यहाँ पे इधर ले जाना है, फिर से आपको करना है, ठीक है, फिर से और एक बार करना है। ऐसे करके आपको सारा का सारा फिलअप करना है। हमें ट्वेल्व कॉलन चाहिए, इसलिए मैं ट्वेल्व कॉलन का बनाने का कोशिश कर रहा हूँ। थोड़ा सा बोरिंग लग रहा होगा आपको, लेकिन इसके लिए थोड़ा सा टाइम लगता है, ठीक है। और मेरे हिसाब से ये अभी कंप्लीट होने ही वाला है। ये देखिए हमारा ग्रिड सिस्टम कंप्लीट हो गया। ये टोटल ट्वेल्व कॉलन का है, लेफ्ट में और राइट में मैंने कोई मार्जिन नहीं छोड़ा है, ठीक है। आप देख सकते हैं टोटल मेरा ग्रिड रेडी है। लेकिन यहाँ पे एक प्रॉब्लम है, ये सिंगल सिंगल है और इसे हमें एक काम करना होगा। सबसे पहले तो हम जाएंगे विंडोज में, विंडोज में हमारा काम नहीं बनेगा, उसके लिए हम व्यू पे जाएंगे और यहाँ पे लॉक गाइड जो लिखा है उसे हम क्लिक करेंगे ताकि गाइड जो है वो लॉक हो जाएगा। और उसके साथ यहाँ पे जो देख रहे हैं हमने जो अभी अभी ये ग्रिड जो बनाया है उसे हमें मर्ज करना पड़ेगा। उसके लिए हम कंट्रोल करके सेकंड पे क्लिक करेंगे और नीचे जाएंगे और एक ही बार शिफ्ट प्रेस करेंगे और क्लिक करेंगे, सारा का सारा सेलेक्ट हो जाएगा। राइट क्लिक करना है आपको और उसके बाद में इसे मर्ज कर देना है, ठीक है ना। यहाँ पे आपको दिखा रहा होगा मर्ज करके दिखा रहा है, बस उसे क्लिक कर देंगे, ये सिंगल में हो जाएगा। तो अब मैं इसे उठा दूंगा तो टोटल उठ जाएगा, इसे क्लिक करेंगे तो टोटल आ जाएगा। तो इस हिसाब से आप इसे और भी चाहे तो और थोड़ा फेडेड कर सकते हैं, और थोड़ा हाईलाइट करना चाहते हैं तो और थोड़ा हाईलाइट करना चाहते हैं। तो जब भी आप इसे बनाएंगे तो सबसे ऊपर रखेंगे। मैंने आपको कहा था कि मैं अपना क्यों बना रहा हूँ, तो यहाँ आप मार्केट टूल सेलेक्ट करेंगे और हमारा जो कॉलन है उसे हम मेजरमेंट करेंगे। देखिए ट्वेल्व कॉलन और इलेवन सेवेंटी जो मुझे चाहिए था वो हमने बना लिया। अब बारी है, हमने यहाँ पे कॉलन तो सेट कर लिया, अब रो कैसे सेट करें वो भी मैं आपको करके दिखाऊंगा। उसके लिए हमारा जो वायर फ्रेम, फ्रेम था उसे ओपन करना पड़ेगा। तो ये जो पहला पीएचडी है ये तो हमें नहीं चाहिए क्योंकि हमने अपना बना लिया है, तो आपसे मैं इसी में काम करूँगा। उसके लिए ये पुराना जो भी था मैं उसे बंद कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद हम अपना वायर फ्रेम जो है उसे ओपन करेंगे। मैं अपना ओपन कर रहा हूँ, आप अपना ओपन कर लीजिएगा। उसके लिए मैं डेस्कटॉप पे जाऊँगा और जहाँ मैंने रखा है आपके अंदर में वायर फ्रेम और जो मुझे चाहिए मैं उसे ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। ये रहा, ओपन हो गया। थोड़ा सा इसे जूम चाहिए, हम थोड़ा सा जूम करेंगे और थोड़ा और थोड़ा सा, बस। तो यहाँ पे देखिए हमने कॉलन तो बना लिया, अब बारी है रो बनाने का। तो सबसे पहले आप यहाँ पे ऊपर में देख रहे होंगे कि पहला जो मेरा रो है ये ऊपर वाला छोड़ दीजिए, ऊपर वाला लाइन नहीं चाहिए क्योंकि हमारा ऊपर में वाइट रहेगा, ठीक है। ऊपर मुझे मार्जिन नहीं चाहिए, ये सेवेंटी टू एटी पिक्सल चाहिए मुझे। यहाँ पे आपको दिखा रहा है एटी पिक्सल, तो ये बहुत ही आसान है। उसके लिए हम यहाँ Photoshop में जाएंगे ठीक है, Photoshop पे जाते हैं और हमारा जो ग्रिड था, ग्रिड पे जाएंगे हम और हमें ऊपर से देखिए, यहाँ ऊपर से आपको रूलर को खींचना है। यहाँ ऊपर से रूलर को खींचेंगे तो आपको देखिए यहाँ पे साइज दिखा रहा है। हमें कितना चाहिए था, 80 पिक्सल चाहिए था, तो आप यहाँ पे 82 पिक्सल और ऐसे करके मैं यहाँ पे 80 पिक्सल सेलेक्ट कर सकता हूँ। ठीक है, जब भी आप ऊपर से ड्रैग करते हैं तो थोड़ा बहुत आगे पीछे हो जाता है। यहाँ पे 79, 78, 81 इस टाइप का। तो मुझे 80 तक चाहिए इसलिए ये चलेगा, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। या फिर आपको परफेक्ट अगर करना है तो सबसे अच्छा तरीका है व्यू, उसके बाद में जाइए न्यू गाइड, और इस टाइम में हमें चाहिए हॉरिजॉन्टल और हमें कितना चाहिए, 80 पिक्सल चाहिए, तो हम यहाँ पे 80, उसके बाद में ओके। देखिए मेरा पहला वाला लाइन आ गया। और उसके बाद में हम आगे बढ़ते हैं। ठीक है, हम अपने वायर फ्रेम पे जाएंगे और ये जो दूसरा है ये देखिए मुझे चाहिए 600 से 750। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा फेरबदल कर रहा हूँ क्योंकि मुझे क्लाइंट का फ़ोन आया था। ऐसे बीच बीच में आपको क्लाइंट का फ़ोन आएगा कि थोड़ा सा चेंजेस चाहिए, तो उन्होंने कहा कि आप मिनिमम 650 रखिएगा हमारे हिसाब से। तो मैं क्लाइंट का बात रखते हुए यहाँ पे उसे 650 और प्लस मुझे ऊपर में जो मैंने किया है वो है 80 पिक्सल। ऊपर में यहाँ पे आप देख रहे हैं ये वाला 80 और ये वाला 650, तो दोनों को हम मिलाएंगे। दोनों को मिलाएंगे तो ये आपका हो जाएगा 0 और यहाँ पे 3 और यहाँ पे 7। ठीक है, और ये हो जाएगा आपका 730 पिक्सल। तो मैं यहाँ पे अपना जो पीएचडी पे जाऊँगा ये वाला, और सेकंड वाला मुझे कितना में बनाना है, व्यू पे जाना है आपको, न्यू गाइड क्लिक करना है। सेकंड रो आपका कितना दूर तक आएगा, आपका आ रहा है 730 पिक्सल। ये आपको हिसाब करना पड़ेगा, मैंने हिसाब कर दिया है। और मुझे चाहिए हॉरिजॉन्टल, ओके। तो देखिए यहाँ तक आ गया। इसका मतलब ये जो बीच का जो सेक्शन है ये मेरा रहेगा ये बिग हीरो इमेज बैकग्राउंड। उसके बाद यहाँ पे अबाउट और सेक्शन देख रहे हैं, ये मुझे चाहिए कितना, 200 से 250। तो टोटल अभी तक हमारा कितना हुआ था 730, और उसमें मैं यहाँ पे 250 ऐड कर दूंगा। तो अगर मैं 750 में 250, 730 में 250 ऐड करता हूँ तो ये हमारा हो जाता है 980। तो नेक्स्ट मेरा कहाँ पे रहेगा, 980 पिक्सल में। मैं ये कैलकुलेटर यूज कर रहा हूँ, आप भी अपना कैलकुलेटर यूज करिए। व्यू में जाना है, न्यू गाइड पे क्लिक करना है और यहाँ पे वर्टिकल सॉरी हॉरिजॉन्टल सेलेक्ट करना है और यहाँ पे आपको 980 पिक्सल आपको लेना है, या फिर आपका जितना भी रो होगा उसके हिसाब से आपको लेना है। ठीक है, मैं यहाँ पे ओके कर दूंगा और यहाँ पे हम नीचे जाएंगे। देखिए ये सेक्शन मेरा 250 का हो गया। अगर आपको यकीन नहीं आ रहा है तो आप मार्केट टूल सेलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पे इसका जो साइज है इसे आप देख सकते हैं। ये देखिए ये 250 आपको एच दिखा रहा है हाइट। ओके, कोई बात नहीं, तो हम इसे डीसेलेक्ट कर देते हैं और आगे के लिए और हम आगे बढ़ते हैं। ये अबाउट सेक्शन हो गया हमारा। ये देखिए जो सर्विसेज सेक्शन है वो मुझे चाहिए 600 टू 700, तो इसे मैं 600 रखना चाहूँगा। ये आपके हिसाब से आप कर सकते हैं। ठीक है, तो मेरा ऑलरेडी 980 हिसाब हो चुका है और मैं वहाँ पे 600 ऐड करूँगा, तो ये मेरा टोटल हो जाएगा 1580, ठीक है ना। तो उसके लिए मैं यहाँ पे व्यू में जाऊँगा, सॉरी पहले मुझे पीएसडी पे जाना होगा, और उसके बाद में मैं जाऊँगा व्यू में, और उसके बाद में मैं जाऊँगा न्यू गाइड में, और यहाँ पे मुझे देना होगा 1580, ताकि मेरा जो गाइड है वो ऑटोमेटिक क्रिएट हो जाए। मैं यहाँ पे ओके करूँगा। अब नीचे हम जाते हैं, ये देखिए मैंने आपको बोला था आप यहाँ पे मार्केट टूल का इस्तेमाल करके इसे नाप सकते हैं, ठीक है। 600 पिक्सल बिल्कुल परफेक्ट है। इसे कंट्रोल डी कर देते हैं, डिसलेक्ट हो जाएगा। और उसके बाद में आगे बढ़ते हैं हम लोग, सर्विसेज गया, उसके बाद में यहाँ पे सॉम फैक्ट है, ये मुझे 250 चाहिए, तो 1580 मेरा पिक्सल टोटल हो चुका है। वहाँ पे मैं 250 ऐड कर दूंगा, और जब मैं उसे ऐड कर दूंगा तो ये मेरा टोटल हो जाएगा 1830, ठीक है। तो अब मुझे फिर से जाना है पीएसडी में। आप इसी तरह से हिसाब करके अपना रो बनाएंगे। व्यू में जाएंगे, न्यू गाइड करेंगे, और वहाँ पे मैं लिख सकता हूँ 1830, यहाँ पे मैं 18 और 30, यहाँ पे मैं 1830 कर दूंगा, और यहाँ पे मैं ओके करूँगा। और उस तरह से हम नीचे जाएंगे, देखिए हमारा जो इमेज है, साइज है, वो ख़त्म हो गया, तो उसे हमें बढ़ाना पड़ेगा पहले, उसके बाद में आगे का हम लोग हिसाब करेंगे। तो यहाँ पे हम देख देते हैं और कितना चाहिए हमें, और हम लोग को चाहिए वर्क के लिए चाहिए 600, और ये चाहिए हमें 500, और नीचे है हम लोग को चाहिए 70, मतलब 100 पकड़ के चलते हैं। तो ये 500, 600 और ये 600 और 1200 हमें पिक्सल बढ़ाना पड़ेगा। तो उसके लिए हम पीएसडी में जाएंगे और उसके बाद में इमेज पे जाएंगे, कैनवास साइज पे जाएंगे और ऊपर तरफ सेलेक्ट करेंगे, और यहाँ पे देखिए टोटल कितना दिखा रहा है 2000, हमें और 1200 चाहिए इसलिए 3200, ठीक है। और यहाँ पे हम ओके पे क्लिक करेंगे, देखिए नीचे तरफ ये बढ़ जाएगा, बिल्कुल बढ़ गया। आप देख रहे होंगे ये जो हमारा ग्रिड है ये नहीं बढ़ा, इसे बहुत ही आसान है। उसके लिए आपको एक काम करना पड़ेगा, ये जो ग्रिड है आपको बस सेलेक्ट करना है, यहाँ पे सेलेक्टेड है देख रहे हैं आप, और कंट्रोल टी का प्रेस करना है, और उसके बाद में इसे आप पकड़ेंगे, यहाँ पे देखिए डाउन पे है, और उसे मैं क्लिक करके सिंपली ड्रा कर दूंगा नीचे, ठीक है, नीचे ड्रा कर दूंगा जहाँ तक मुझे चाहिए, यहाँ तक चाहिए बस यहाँ तक, और आपको यहाँ पे ओके कर देना है। तो अभी हमारे पास नीचे प्लेस हो गया, यहाँ तक हमारा आ चुका है। अब हम आगे बढ़ते हैं, हमने सम फैक्ट का सेक्शन बनाया, उसके बाद हमें चाहिए और 600 का चाहिए वर्क और पोर्टफोलियो के लिए। तो ऑलरेडी हमारे पास 1830 हो चुका है और यहाँ पे मैं 600 से ऐड कर दूंगा। ये सब मैं कैलकुलेटर में कर रहा हूँ, आपको नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन आप भी उसका हिसाब कर लीजिए, ठीक है।
ये 2430 हो गया, ठीक है। तो इसके लिए हम फिर से जाएंगे अपना पीएसडी में और उसके बाद में व्यू में जाएंगे और उसके बाद में न्यू गाइड करेंगे और यहाँ पे मैं दे सकता हूँ 2430, ठीक है। ये वर्क और पोर्टफोलियो के लिए ओके कर देंगे, यहाँ पे आपको नीचे आ जाएगा, आ गया। आप चाहे तो इसे मार्केट टूल पे सेलेक्ट करके अगर कम ज़्यादा हो जाता है, देखिए 600 पिक्सल, तो आप उसे चेक कर सकते हैं। हमेशा चेक करें, मिस्टेक ना हो, ठीक है। उसके बाद में और हमें कितना चाहिए वो हम देखते हैं। वर्क पोर्टफोलियो आपका ख़त्म हो गया। उसके बाद में हमें चाहिए ये वाला 500 हम लेंगे बोले थे, हम इसे 500 यहाँ पे ऐड कर देंगे, तो ये हमारा टोटल हो जाएगा 2930। तो फिर से हम जाएंगे अपने पीएसडी में और यहाँ पे जाएंगे व्यू में और न्यू गाइड में और यहाँ पे मैं लिखूँगा 2930, 2930 और यहाँ पे मैं उसे ओके कर दूंगा। तो हमारा जो कॉन्टैक्ट फॉर्म सेक्शन है, देखिए आप यहाँ पे सेलेक्ट भी कर सकते हैं। मार्केट टूल हमने लिया हुआ है, ये आपको दिखा रहा होगा 500 पिक्सल, मुझे 500 भी चाहिए था तो मैं इसे कंट्रोल डी कर देता हूँ। और उसके बाद में और आगे हम बढ़ते हैं, लास्ट जो हमारा बच गया है वो है 70 टू 80 पिक्सल, वो है फुटर सेक्शन के लिए हमें चाहिए। तो चलिए वो भी आखिरी बार के लिए हम लोग बना देते हैं। जो हमारा हिसाब हुआ है 2930, वहाँ पे मैं 70 पिक्सल लूँगा और 70 पिक्सल लूँगा तो वो हो जाएगा 3000, ठीक है। तो यहाँ पे मैं व्यू में जाऊँगा और न्यू गाइड सेलेक्ट करूँगा और उसके बाद में मैं इसे 3000 करके दे दूँगा। मुझे 3000 पे लास्ट वाला लाइन चाहिए। ये हो गया आपका 3000, ओके पे क्लिक करूँगा और देखिए ये जो हमारा फुटर सेक्शन है ये बन गया। और ये जो बाकी बच गया वो मुझे नहीं चाहिए, आप उसे आप चाहेंगे तो उसे रख सकते हैं या आप चाहें तो यहाँ पे और एक बढ़िया चीज़ है, आप यहाँ पे क्रॉप पे जो ये क्रॉप सेक्शन है उसको सेलेक्ट करके आपको बस नीचे से ये हल्का से आपको ऊपर उठा देना है ताकि ये टोटल आपका हो जाएगा। और यहाँ पे ओके कर देंगे। ये देखिए जितना बड़ा हमारा साइट है ये फुटर है, कोई मार्जिन पेडिंग नहीं। और ऊपर में देखते हैं ये हमारा हेडर है, यहाँ पे भी कोई मार्जिन पेडिंग नहीं। और हम लोग अगर चाहेंगे तो ग्रिड को छुपा के अपना ग्रिड को देख सकते हैं। देखिए आपको दिखाई दे रहा होगा। तो ये हमने रो और कॉलन जो है हमने सेट कर लिया है, ठीक है। तो आज मैंने आपको अपना ग्रिड सिस्टम कैसे बनाते हैं वो बता दिया और हमने रो भी सेट कर लिया। हमारा जो वेयर फ्रेम था इसके हिसाब से हमने सेट कर लिया है। ये जो लाइन का रो भी सेट कर लिया है, कॉलन भी सेट कर लिया है।
नेक्स्ट एपिसोड में मैं आपको ये जो वायर फ्रेम है इसको Photoshop में कन्वर्ट करके दिखाऊंगा, जो 100% राइट होगा जितना हमें चाहिए था। हमने जो जो भी चेंजेस देखिए यहाँ पे 650 चेंजेस करना था कर लिया, ये 250 का 250 हमने रखा है, नीचे का ये हमने 600 रखा और नीचे का 250 रखा और नीचे का ये वाला आप देख रहे हैं ये हमने 500 रखा है, ये सेक्शन, ठीक है, ये वाला 600 रखा, नीचे का 500 रखा है और ये वाला हमने 80 और यहाँ पे हमने सॉरी 70 पिक्सल रखा। तो इसी तरह से आपका जो वायर फ्रेम है, आपका जो स्केच है, ठीक है, अभी तो हमने Photoshop में वायर फ्रेम बनाया नहीं, लेकिन आपका जो हैंडमेड स्केच है उसे आपको इसी तरह से लाके आपको ग्रिड सिस्टम बनाना है, जैसे हमने अभी आपको ग्रिड सिस्टम बना के दिखाया, ठीक है, यहाँ पे हमने आपको ग्रिड सिस्टम बना के दिखाया। उसके बाद में आपका ग्रिड बन जाने के बाद में आपको रो बनाना है, देखिए ऐसे रो बन चुका है। और कल नेक्स्ट एपिसोड में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप उसे कन्वर्ट कर सकते हैं। देखिए एक बार रो कॉलम बन जाने के बाद में कितना आसान होता है, उसका छोटा सा एग्जाम्पल हम लोग देख के जाते हैं। जैसे कि आपको ये सेकंड वाला में चाहिए क्या, बिग हीरो इमेज बैकग्राउंड हमें चाहिए, तो चलिए क्यों ना एक छोटा सा हम लोग सैंपल देख के यहाँ से विदा लेते हैं। तो ठीक है, उसके लिए हम लोग जाएंगे ये हम लोग का रेक्टेंगल टूल पे, और ये जो फील देख रहे हैं इसे मैं रहने देता हूँ, और इमेज हमेशा कंप्लीट होता है इसलिए मैं यहाँ से सेलेक्ट करके इसे यहाँ तक सेलेक्ट कर देता हूँ। देखिए जहाँ तक हमने पहले से डाला हुआ है, ओके कर देंगे हम, ठीक है। और उसके बाद मैं इसे अंदर डाल देते हैं और इसे मैं कंट्रोल डी कर दूंगा, ठीक है। कंट्रोल डी करने का ज़रूरत भी वैसे नहीं है, लेकिन मैंने कंट्रोल डी यहाँ पे गलती से प्रेस कर दिया, ठीक है। ये देखिए, और अब जब मैं इसे उठा दूंगा, ये जो हमारा ग्रिड का व्यू है, सॉरी ये ग्रिड का व्यू है, हमने यहाँ पे एक गलती किया है कि सबका नाम यहाँ पे लिखना चाहिए। आप यहाँ पे इसे रीनेम करना है, आप राइट क्लिक करेंगे और उसे रीनेम कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे तो ये रीनेम के लिए दिखाएगा, ठीक है। इसे मैं लिखूंगा ग्रिड, और ये जो हमारा है हीरो इमेज सेक्शन, इसके लिए डबल क्लिक करेंगे, हीरो इमेज सेक्शन, आप जैसा क्रिएटिव हो लिख सकते हैं, ठीक है। अब हम लोग अपना जो ग्रिड है उसे उठाकर देखते हैं। तो यहाँ पे मैं ग्रिड उठा दूंगा और ये जो लाइनिंग दिखाई दे रहा है आप उसे कंट्रोल एच करके हाइड कर सकते हैं। तो ये रहा हमारा बिग हीरो इमेज, और ऊपर में रहेगा हमारा यहाँ पे लोगो, और यहाँ पे रहेगा मेनू, और नीचे हम उसी तरह से बनाते जाएंगे। तो ये छोटा सा सैंपल आपको दिखाई दे रहा होगा, बिल्कुल हेडर जैसे लग रहा है। हेडर का जो बिग हीरो इमेज रहता है इसका पीछे इमेज लगेगा। अभी तो मैंने बस आपको एक कलर करके दिखाया है। इसी तरह से आप अपना वायर फ्रेमिंग को कंप्लीट करेंगे। नेक्स्ट एपिसोड में मैं आपको अपना वायर फ्रेम जो है उसे मैं कंप्लीट बना के दिखाऊंगा, और आप अपने दिमाग से एक सेट करके जो वायर फ्रेम बनाए होंगे, अगर नहीं बनाया तो आप बनाइए, उसे आप कंप्लीट करेंगे। यहाँ पे देखिए हम लोग वेब डिजाइनिंग तो सीख रहे हैं Photoshop में, साथ ही साथ मैं आपको वर्किंग जो प्रोसेस होता है, एक प्रो डिजाइनर कैसे काम करता है, एक अच्छा डिजाइनर कैसे काम करता है, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताने का कोशिश कर रहा हूँ। तो प्लीज़ इसे फॉलो करिए, इससे आपका बहुत फ़ायदा होगा।
और आपका डिज़ाइन थोड़ा बहुत तो ज़रूर सुधर जाएगा। ओके, ये नए के लिए है और जो लोग एक्सपर्ट है वो तो अच्छे ही बनाते हैं, ठीक है। तो मुझे लगता है कि आपको ये tutorial series बहुत अच्छा लग रहा होगा। अगर अच्छा लगता है तो लाइक बटन को ज़रूर हिट करिए। मैं आपका होस्ट और दोस्त एडवर्ड, बाय बाय दोस्तों।